जय हिंद दोस्तों, आज है 13 मार्च 2024। आज के डेट में इंडियन Stock market की जिस तरह की सिचुएशन हमें देखने को मिली, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जिस तरह की गिरावट हमें देखने को मिली, ये कोई नॉर्मल गिरावट नहीं था। जब भी वर्स्ट सिचुएशन रहता है तब हमें इस तरह की गिरावट देखने को मिलता है। खैर, ये तो ड्यू था ही, सेबी ने तो पहले ही कह दिया था कि जो भी स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक्स हैं या फिर मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक्स हैं वो काफ़ी ओवर वैल्यूड हो गए हैं। तो ये सिचुएशन तो ड्यू था ही, आज नहीं तो कल ये होना ही था, और जो हमें आज होते हुए दिख गया। सुबह जैसे ही Stock market ओपन हुई वैसे ही जो सेलिंग प्रेशर हावी हुआ Stock market पे, तो कभी भी ऐसा लगा ही नहीं कि Stock market अब रिकवर कर जाएगा। सेलिंग प्रेशर सुबह से हावी रही और शाम को Stock market बंद होते होते अच्छा खासा लोअर लेवल पर Stock market बंद हो पाया। अब देखिए, दिक्कत की बात यहाँ पे आती है ना दोस्तों कि Stock market में हमेशा दो तरह के लोग होते हैं। एक वो जो इंतजार में बैठे रहते हैं, एंट्री करने का सही समय या फिर पॉइंट ढूंढते हैं, उनको तो अच्छा खासा आज एंट्री मिल गया, ऐसे में बहुत सारे लोगों ने आज पैसा लगाया होगा। लेकिन जो पहले से फुल्ली इन्वेस्टेड है, जिन लोगों ने पहले से भारी भरकम पैसा लगा करके रखा है, ऐसे में इस सिचुएशन को देख करके वो हो सकता है काफी घबरा जाए। तो ऐसे लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज की वीडियो में कुछ बातें मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने पहले से पैसा लगा करके रखा है, तो आपको घबरा करके कोई भी गलत डिसीजन लेकर के आपको लॉस नहीं उठाना है। आपको बड़े ही सोच समझ करके इस तरह के सिचुएशन को हैंडल करना है। तो हमेशा की तरह आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगी, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आज के डेट में जो इंडियन Stock market में गिरावट हुई है उस पर एक नजर डाल लेते हैं। और सबसे पहले बात करेंगे हमारे प्यारे दुलारी निफ्टी 50 का। तो देख सकते हैं आज निफ्टी 50 में हमें लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। और जिस तरह की सिचुएशन इंडियन Stock market में थी उसको देख करके तो यही लग रहा है कि निफ्टी में थोड़ी सी कम ही गिरावट हमें देखने को मिली है। और अगर बात करें बैंक निफ्टी की, तो आप देख सकते हैं लगभग आधे परसेंट के आसपास में हमें बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी बैंक कह सकते हैं उसमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो आप बोल सकते हैं कि जिस तरह की सिचुएशन थी उसको देख करके तो यही कहा जा सकता है कि निफ्टी बैंक में हमें ना के बराबर ही गिरावट देखने को मिली है। और अगर बात करें निफ्टी 500 की, तो यहाँ पे देख सकते हैं ठीक ठाक गिरावट हो गया है लगभग अढ़ाई परसेंट के आसपास की। और बात करें निफ्टी मिड कैप 150 की, तो सबसे ज्यादा समस्या इस तरह के इंडेक्स में हमें देखने को मिल रही है। लगभग सवा चार परसेंट के आसपास की एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है, जो कि दोस्तों नॉर्मल सिचुएशन में इस तरह की गिरावट हमें देखने को नहीं मिलती है। ज़्यादा से ज़्यादा आधे परसेंट, एक परसेंट, दो परसेंट हो गया तो बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि आज के डेट में चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट निफ्टी मिड कैप 150 में हमें देखने को मिल रही है।
और सबसे ज़्यादा समस्या हमें निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में देखने को मिल रही है। लगभग सवा पाँच परसेंट के आसपास की एक बड़ी गिरावट हमें निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा समस्या निफ्टी के जो स्मॉल कैप स्टॉक्स हैं, मिड कैप स्टॉक्स हैं, उनमें देखने को मिल रही है। इसीलिए हमें निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स में और निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में देखने को मिल रही है। और बात करें अगर निफ्टी एनर्जी की, जो फिलहाल में एक फंड आया हुआ था एसबीआई एनर्जी अपॉर्चुनिटी फंड, उसमें भी देख सकते हैं कि उसके इंडेक्स में भी अच्छा खासा गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और फिलहाल में जिसकी सबसे ज़्यादा बातें हो रही थी पीएसयू पीएसयू पब्लिक सेक्टर वाले जो जो mutual fund थे उनकी बहुत ज़्यादा भी बातें हो रही थी, उसमें भी देख सकते हैं कि जो पीएसयू फंड होंगे उनमें भी अच्छा खासा आज छः परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। और इस स्टॉक मार्केट को मूड खराब करने में थोड़ा सा पीएसयू स्टॉक्स का भी एक बड़ा हाथ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह की सिचुएशन हमें आज के डेट में इंडियन स्टॉक मार्केट में देखने को मिली है। और अगर हम बात करें निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स की, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दो तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि 2 मार्च 2024 को ये जो निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स था वो लगभग पंद्रह हज़ार एक सौ अड़सठ के आसपास में ट्रेड कर रहा था। और अगर मैं बात करूं आज की, तो आज जिस लेवल पर ट्रेड कर रहा है वहां से अगर देखा जाए तो सिर्फ लगभग 10 दिन 11 दिन के आसपास ही हो रहा है। और लगभग आप यहाँ देख सकते हैं कि 11 परसेंट के आसपास का हमें गिरावट भी देखने को मिल गया है। यानी कि सिर्फ 11 दिन के आसपास में ही 11 परसेंट का एक बड़ा गिरावट हमें निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में देखने को मिल गया है। और बात करूं एनएसई एडवांस और डिक्लाइंस की, तो सिर्फ 100 के आसपास ही ऐसे स्टॉक्स थे जो बढ़ने वाले थे और इन 100 के अगेंस्ट में लगभग 2000 से ज़्यादा स्टॉक्स ऐसे थे जो गिरने वाले थे। यानी कि एक बढ़ने वाले स्टॉक्स के अगेंस्ट में 20 गिरने वाले स्टॉक्स थे। तो आप सोच सकते हैं कि कितना वर्स्ट सिचुएशन आज हमें स्टॉक मार्केट में देखने को मिली है, आज कितना हेवी सेलिंग प्रेशर हमें इंडियन स्टॉक मार्केट में देखने को मिली है। तो दोस्तों, जैसा कि इस वीडियो की शुरुआत में मैंने आप सभी से कहा कि अगर आप एक एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हैं, आपने पहले से निवेश करके रखा है, आप फुल्ली इन्वेस्टेड हैं, तो आपको डर करके, घबरा करके, गलत डिसीजन लेकर के स्टॉक मार्केट mutual fund से लॉस बुक करके बाहर नहीं जाना है। कुछ बातों को ध्यान में रखना है और निवेश करना है और निवेशित रहना है। इसके लिए मैं दो तरह के इन्वेस्टर के बारे में आप सभी को बताऊंगा। आप डिसाइड कीजिएगा कि आप इनमें से किस तरह के इन्वेस्टर हैं। सबसे पहले बात करूंगा पहले तरह के इन्वेस्टर, जो कि शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर होते हैं। ये वो इस तरह के इन्वेस्टर होते हैं जो स्टॉक मार्केट की सिचुएशन को देख करके स्टॉक मार्केट में आते हैं। इनको देखने को क्या मिलता है कि स्टॉक मार्केट खूब तेज चल रहा है, लोग स्टॉक मार्केट से mutual fund से खूब पैसा बना रहे हैं तो मैं भी पैसा बना लूंगा, और एक दो साल के लिए कूद जाते हैं। और इसी तरह के इन्वेस्टर को लॉस होने का सबसे ज्यादा संभावना होता है, क्योंकि इनके पास समय नहीं होता है ना वेट करने के लिए। अगर ये एक साल दो साल के लिए आए, स्टॉक मार्केट गिर गया तो ये रुक करके वेट नहीं कर सकते हैं स्टॉक मार्केट को रिकवर करने के लिए, तो ना चाहते हुए भी इस तरह के लोगों को यहाँ पे लॉस होता है।
तो अगर कोई शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है तो उसको बड़े ही सोच समझकर इत्मीनान से सही लेवल पर एंट्री भी करना चाहिए और सही लेवल पर एग्जिट भी करना चाहिए। तो एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर को बहुत ही सोच समझकर इन्वेस्ट करना चाहिए। और मेरी राय में जिनको भी एक से तीन साल के लिए निवेश करना हो उनके लिए स्टॉक मार्केट और mutual fund अच्छी जगह नहीं है, उनको अपना पैसा बैंक में एफडी करके रखना चाहिए। क्योंकि मेरे ख्याल से जो मुझे लगता है, जो मेरा मानना है, एक साल, दो साल, तीन साल के लिए स्टॉक मार्केट या फिर mutual fund सही नहीं है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको बड़ा ही सोच समझ करके इन्वेस्ट करना चाहिए। और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, जिस तरह की लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की मैं बातें करता हूं, मेरे जैसे इन्फ्लुएंसर बातें करते हैं, मेरे बहुत सारे ऑडियंस बातें करते हैं कि सर मैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, मैं तो लॉन्ग टर्म्स के लिए इन्वेस्ट करने आया हूं, मैं 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल के लिए इन्वेस्ट करूंगा। कई लोग तो यहाँ तक बोलते हैं कि मैं सर 30 साल के लिए भी इन्वेस्ट करूंगा। तो अगर आप 10 साल, 15 साल और 20 साल के लिए इन्वेस्ट करने आए हो ना भाई, तो ये जो आज आपको गिरावट देखने को मिली है ना, तो ये गिरावट तो आपके लिए कॉमन गिरावट हो जाएगी। आपके इन्वेस्टमेंट जर्नी के दौरान आपको स्टॉक मार्केट में कई बड़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी। जब से मुझे होश है तब से मैंने खुद अपने से दो रियल गिरावट देख चुका हूं, एक 2008 का और एक 2020 का। इन दोनों ही समय में ऐसा लगा कि यार स्टॉक मार्केट तो छोड़ो, पूरा दुनिया ही बर्बाद हो जाएगा, लेकिन पूरा दुनिया भी रिकवर कर गया, स्टॉक मार्केट भी रिकवर कर गया और आज देखो स्टॉक मार्केट किस लेवल पर है। तो अगर आप स्टॉक मार्केट में निवेश करने आए हो ना, लॉन्ग टर्म्स के लिए आए हो, तो इस तरह की जो बातें हैं ना आपको कई बार सुनने को मिलेगा कि स्टॉक मार्केट महंगा हो गया, स्टॉक मार्केट सस्ता हो गया, ओवर वैल्यूड, चीपेड वैल्यू। अगर इस तरह की बातें आप सुनते रहोगे ना तो आप स्टॉक मार्केट या mutual fund में निवेशित नहीं रह पाओगे। अगर आपको निवेश करना है, अगर आपका उद्देश्य लॉन्ग टर्म्स का है, तो आप जैसे इन्वेस्ट कर रहे हो वैसे इन्वेस्टेड करते रहो। अगर आप इन्वेस्टेड हो तो इन्वेस्टेड बने रहो, क्योंकि इस तरह का करेक्शन जो है ना आपके इन्वेस्टमेंट की जर्नी के दौरान कई बारी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप छोटे-छोटे करेक्शन से घबरा जाओगे, दुनिया भर की बातें सुन करके आप गलत डिसीजन ले लोगे, तो आपको लॉस ही होना है। एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को ना इन सारी चीजों से ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर दो चार पांच परसेंट का गिरावट आया है तो इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, बल्कि इसको अपॉर्चुनिटी की तरह देख लीजिए। अगर आपके पास कुछ थोड़ा सा पैसा है तो आप निवेश कर सकते हैं, यहाँ से घबरा करके एग्जिट नहीं करना है। तो इस तरह की बातों में पढ़ करके भाई कभी भी कोई भी गलत डिसीजन मत लीजिएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो इस तरह का गिरावट आपको कई बार देखने को मिलेगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में गिरावट और तेजी स्टॉक मार्केट का एक पार्ट है। तो दोस्तों इस वीडियो के आखिर में एक बात मैं आप सभी से कहना चाहता हूं, छोटी मुंह बड़ी बात, अगर आपको बुरा लगे तो माफ कीजिएगा। इस दुनिया के अंदर जो सबसे अमीर लोग हैं, जो सबसे रईस लोग हैं, इनमें सिर्फ दो तरह के ही लोग हैं। एक वो जो बिजनेस करते हैं, बिजनेसमैन है, और दूसरे वो जो इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्टर हैं। इन्वेस्टिंग में इतनी ताकत है कि आपको दुनिया के सबसे अमीर लोगों के बीच में खड़ी कर सकती है, अगर आप सही तरीके से निवेश करते हैं तो, अगर आप एक सफल निवेशक बनते हैं तो।
और जब भी एक सफल निवेशक की बात आती है तो हम दो लोगों का नाम कॉमनली सुनते हैं, एक वॉरेन बफे और दूसरा राकेश झुनझुनवाला, जो अब हमारे बीच में नहीं है। और इन दोनों में एक जो कॉमन बात है वो दोनों में है और दोनों में ये सिमिलरिटी है कि ये जो भी स्टॉक्स खरीदते हैं उसको खरीद करके अपने पास होल्ड कर लेते हैं, यानी कि बाय राइट और सिट टाइट वाली इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी इनकी है। यानी कि जो भी स्टॉक्स खरीदना है उनको अच्छे से रिसर्च करके ढूंढो और अच्छा स्टॉक्स अगर आपने खरीद लिया तो उसको बाय करके अपने पास रख लो हमेशा के लिए। तो इस तरह की दोनों की इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी है। ये ऐसा नहीं करते हैं कि मार्केट बढ़ गया तो बेच दो, जब फिर से घटेगा तब खरीद लेंगे, फिर मार्केट बढ़ा तो बेच दो और फिर से घटेगा तो फिर खरीद लेंगे। इस तरह की इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी नहीं है इनकी। एक बार अच्छे से रिसर्च करके खरीद लिया तो उसमें बने हुए हैं। आज भी वॉरेन बफे के पास और राकेश झुनझुनवाला के पास ऐसे ऐसे स्टॉक्स हैं जिनको इन्होंने सबसे शुरू में खरीदा था और आज भी उन पर बने हुए हैं। तो एक म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर होने के नाते आपको भी क्या करना चाहिए? क्या जब स्टॉक मार्केट में गिरावट आ रही तब आपको निकल जाना चाहिए और फिर से जब तेजी आएगी तब फिर आप यहाँ पे आएंगे? और ये काम तो आपके लिए म्यूचुअल फंड का फंड मैनेजर कर रहा है, आपके लिए तो और आसानी की बात है। आपको तो सिर्फ यहाँ पे ये करना है कि हर सिचुएशन में निवेशित रहना है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं और म्यूचुअल फंड में पैसा लगा रहे हैं तब तो आपको डरने और घबराने वाली कोई बात ही नहीं। आपको ना रिसर्च करना है ना आपको स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है। इतना तो काम आसान है आपके लिए, बस निवेश कर दिया और निवेश करके छोड़ दिया। तो इतनी ही बातों के साथ आज की वीडियो को विराम देते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है, आज की वीडियो से आप मोटिवेट हुए हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच भी जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो पाए और वो भी गलत डिसीजन लेकर के म्यूचुअल फंड से लॉस ना उठाएं। और दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि स्टॉक मार्केट में गिरावट आना या फिर तेजी आना, इस पर किसी का भी कोई नियंत्रण नहीं रहता है। हम चाह के भी कुछ नहीं कर सकते हैं, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि स्टॉक मार्केट में जब गिरावट आ रही थी उस गिरावट का फायदा उठाएं। लेकिन सवाल आता है कि कैसे? तो इसके लिए मैंने एक Telegram channel बनाया है। उस Telegram channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जब भी स्टॉक मार्केट में गिरावट आती है, जब भी म्यूचुअल फंड में लमसम करने का अच्छा समय आता है, तब मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट नोटिफाई करता हूं कि अभी इस गिरावट का आप फायदा उठा सकते हैं, अभी आप म्यूचुअल फंड में लमसम कर सकते हैं। और लगातार तीन दिनों से मैं सही समय पर अपने जो भी चैनल के मेंबर हैं उन सभी को नोटिफाई कर रहा हूं और आज भी मैंने नोटिफाई किया और उम्मीद करता हूं कि आज की गिरावट का बढ़ चढ़ करके लोगों ने फायदा उठाया होगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही कुछ सोशल मीडिया का लिंक है, उसे भी फॉलो कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेस्ट म्यूचुअल फंड ऐप का लिंक है, अगर उस लिंक के माध्यम से उस ऐप को डाउनलोड करते हैं, उसमें रजिस्टर करते हैं, उस ऐप के माध्यम से अगर आप निवेश करते हैं तो मेरी service life time free of cost आप सभी को मिलते रहेगी। जब भी आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो मुझसे फोन करके अपनी कंफ्यूजन का सोल्यूशन ले सकते हैं। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।